Hello students, this is Srishti Upadhyay from Praxis Vidyapeeth Rudhauli. Dear students, in this video lecture we will discuss about birds. बच्चों, आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे बर्ड्स की। बर्ड्स मीन्स क्या होता है? पक्षियाँ। आप देखे होंगे अपने आसपास बहुत सारे पक्षियों को देखे होंगे। तो आज हमको इस वीडियो में पक्षियों के बारे में पढ़ना है, बर्ड्स के बारे में पढ़ना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बर्ड्स के बारे में पढ़ने से पहले हमको क्या जानना चाहिए? उनके फीचर्स। फीचर्स क्या होते हैं? गुण। यानी कि अगर कोई पक्षी है तो उसके अंदर क्या-क्या फीचर्स पाए जाते हैं। जैसे कोई एनिमल है तो उसके अंदर क्या-क्या फीचर होता है। अगर कोई फिश है तो उसके अंदर कुछ अलग फीचर्स होंगे। ह्यूमन यानी कि हम लोग हैं तो हमारे अंदर कुछ अलग फीचर्स हैं ना, हमारे अंदर सोचने समझने की अच्छे से क्षमता है, हमारे अंदर सेंस ऑर्गन्स हमारे काफ़ी एक्टिव हैं, हम लोग कोई काम को बहुत अच्छे से कर लेते हैं। और ऐसे ही कुछ फीचर्स पाए जाते हैं बर्ड्स में। तो देखिए क्या-क्या फीचर्स हैं। सबसे पहला, birds have wings and most of them can fly. तो बर्ड्स का पहला फीचर क्या है बेटा? बर्ड्स में विंग्स पाए जाते हैं, पंख पाए जाते हैं और अधिकतर बर्ड्स क्या करती हैं? उड़ती हैं। फ्लाई मीन्स उड़ना। बर्ड्स के बाद क्या पाए जाते हैं? विंग्स पाए जाते हैं, यानी कि पंख पाए जाते हैं और अधिकतर पक्षियाँ क्या करती हैं? उड़ती हैं। They have light and hollow bones. दूसरी बात, उनकी जो हड्डियाँ होती हैं, जैसे हम लोगों की जो हड्डियाँ हैं और एनिमल्स की जो हड्डियाँ होती हैं वो लाइट नहीं होती है, यानी कि हल्की नहीं होती है और खोखली भी नहीं होती है। हॉलो मीन्स होता है खोखला और लाइट मीन्स हल्का। लेकिन बर्ड्स की जो हड्डियाँ होती हैं बेटा, वो कैसी होती हैं? लाइट यानी कि हल्की होती हैं और खोखली होती हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उनका शरीर हल्का रहे, क्योंकि उनको ऊपर आकाश में उड़ना है। अगर शरीर ही भारी रहेगा तो वो कैसे उड़ पाएंगी? तो इसी नाते उनकी जो हड्डियाँ होंगी वो कैसी होंगी? लाइट यानी कि हल्की और हॉलो मीन्स खोखली होंगी। नेक्स्ट देखिए, they have feet and claws. उनके क्या होते हैं? पैर होते हैं एंड क्लॉज होते हैं, पंजे होते हैं, है ना। अभी आपको डिस्कस करूंगी मैं डिटेल में फीट एंड क्लॉज क्या होते हैं। Next point, they do not have teeth, instead have beak which is used to tear, bite, chisel, crush और च्यू देयर फूड।
अब देखिए, हम लोगों का अगर फीचर की बात करें तो हम लोगों के अंदर क्या है, खाना खाने के लिए दांत पाए जाते हैं, टीथ पाए जाते हैं। एनिमल्स के अंदर भी टीथ पाए जाते हैं, but they don't have any type of teeth. Birds में कोई टीथ नहीं पाया जाता। टीथ की जगह पर उनके अंदर बीक पाया जाता है। बीक मीन्स क्या होता है बेटा? चोंच। बीक मीन्स क्या होता है? चोंच होता है, जिसका यूज वो लोग क्या करते हैं, अगर उनको कोई फूड लेना है तो उसको टीयर कर सकते हैं, चीर फाड़ कर सकते हैं, खा काट करके खा सकते हैं, है ना, उसको छोटा कर सकते हैं, पीस सकते हैं, चबा सकते हैं। यानी कि ये डिफरेंट टाइप ऑफ बर्ड्स में डिफरेंट टाइप का बीक पाया जाता है, अलग-अलग टाइप के beaks पाए जाते हैं सब में, और वो लोग अपना अलग-अलग तरीके से यूज भी करते हैं। तो अभी हम लोग beaks पे, टीथ एंड क्लॉज पे डिटेल डिस्कस करेंगे। अभी आप लोग बस फीचर्स ऑफ बर्ड्स पढ़ रहे हैं। लास्ट है, लास्ट फीचर क्या है बर्ड्स का? Birds have streamline bodies which help them to fly. Birds के पास स्ट्रीमलाइन बॉडी होता है। बेटा आप स्ट्रीमलाइन मीन्स क्या होता है? देखिए जैसे फिश होती है ना, फिश की बॉडी क्या होती है? स्ट्रीमलाइन। ऐसे बर्ड्स का भी होता है बॉडी स्ट्रीमलाइन, जो कि उनको हवा को चीरने में, यानी कि हवा को हटाते हुए वो आगे बढ़ते जाते हैं, उसमें हेल्प करता है। तो बर्ड्स के फीचर्स के बारे में आपने क्या-क्या पढ़ा? बर्ड्स के पास पंख होते हैं जिससे कि बहुत सारी पक्षियाँ उड़ती हैं आकाश में। उनकी हड्डियों की बात करें तो हड्डियाँ कैसी होती हैं? हल्की होती हैं और खोखली होती हैं। उनके पास पंजे और पैर होते हैं, फीट एंड क्लॉच अलग-अलग टाइप के अलग-अलग पक्षियों में होते हैं। उनके पास दांत नहीं होते हैं, दांत की जगह पे क्या पाया जाता है? चोंच पाया जाता है, जिसकी हेल्प से अपने फूड को चीरते फाड़ते हैं, काटते हैं, खाते हैं और चबाते हैं। इसके अलावा बर्ड्स में स्ट्रीमलाइन बॉडी पाई जाती है, जिसके हेल्प से वो क्या करते हैं, आकाश में उड़ते हैं। स्ट्रीमलाइन बॉडी मैंने आपको बता दिया है। तो बेटा ये सारे हो गए फीचर्स ऑफ बर्ड्स। ध्यान से देखिएगा आप लोग वीडियो को। अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ beaks की। अभी तक तो हमने क्या पढ़ा, बर्ड्स क्या होती हैं, उनके फीचर्स क्या होते हैं, लेकिन अब हमको पढ़ना है types of beaks. Types means क्या होता है? प्रकार। ऑफ beaks मीन्स चोंच के प्रकार। बीक मीन्स क्या होता है? चोंच होता है, आपको पता है ना। तो अब हमको क्या पढ़ना है? चोंच के प्रकार के बारे में पढ़ना है, टाइप्स ऑफ beaks पढ़ना है। तो सबसे पहला टाइप जो होता है वो क्या होता है बेटा? क्रशिंग बीक। क्या होता है? Crushing beak. Crushing beak means क्या होगा? जैसे स्पैरो, स्पैरो देखा आपने, गौरैया, पिजन अपने आसपास देखा होगा, पिजन को भी, कबूतर, ये देखिए यहाँ पे उसका पिक्चर भी है।
ये देखिए, ये कबूतर है, पिजन, ये स्पैरो है, गौरैया, ठीक है। अब क्या होता है, इन लोगों के पास क्रशिंग बीक होता है। कैसा बीक होता है? क्रशिंग टाइप का बीक पाया जाता है, जिसकी हेल्प से ये अनाज के दानों को या कोई भी बीज गिरा हुआ है, सीड, सीड मीन्स क्या होता है, बीज, उसको उठा करके उसको सॉफ्ट बनाने के लिए ये क्या करते हैं, उससे अपनी बीक की हेल्प से क्रश कर लेते हैं। तो ऐसे बर्ड्स जिनके पास इस टाइप का बीक पाया जाता है, उनके बीक को हम क्या बोलते हैं, क्रशिंग बीक। क्योंकि उनका बीक क्या होगा, स्ट्रांग होगा, जिसकी हेल्प से वो अपने फूड को क्रश कर लेते हैं, यानी कि छोटा कर लेते हैं और मुलायम कर लेते हैं खाने से पहले, ठीक है। तो क्रशिंग बीक आप समझ गए क्या होता है। स्पैरो और पिजन में पाया जाता है और भी बहुत सारे बर्ड्स में पाया जाता है। और इस टाइप के बीक की हेल्प से क्या करती हैं पक्षियाँ, सीड्स को और ग्रेन्स को खाने से पहले और सॉफ्ट बना लेती हैं और छोटा कर लेती हैं। इन शॉर्ट हम कह सकते हैं क्रश कर लेती हैं, पीस लेती हैं, ठीक है। तो पहला टाइप आपने पढ़ लिया क्रशिंग बीक, ध्यान रखिएगा। सेकंड टाइप है आपका कर्व्ड बीक। सेकंड टाइप क्या है, curved beak. Curved beak means क्या होगा, कर्व मीन्स क्या होता है, मुड़ा हुआ। आप मैथ में भी पढ़ते हो कहीं कर्व्ड लाइन देखा होगा ना आप लोगों ने, मुड़ी हुई लाइन। तो कर्व मीन्स क्या होता है, मुड़ा हुआ। देखिए ये किस पक्षी में पाया जाता है। Parrot has a curved beak for cracking nuts and seeds. It can imitate our voice. Parrot जो होता है, तोता, देखा होगा आप लोगों ने, ग्रीन कलर का होता है, रेड कलर की उसकी बीक होती है और वो थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है इस टाइप से, जैसे यह है ना, ऐसे किनारे से मुड़ी हुई होती है। और इसकी हेल्प से ये आसानी से फ्रूट्स को, नट्स को, सीड्स को क्रैक कर लेता है। ऐसे टक टक करके क्या करेगा, क्रैक कर लेगा, तोड़ लेगा और उसको खाने में आसानी हो जाती है। तो कर्व्ड बीक मीन्स क्या होगी, मुड़ी हुई चोंच जिन बर्ड्स में पाई जाएगी उन्हें हम क्या कहेंगे, कर्व्ड बीक बर्ड्स। जिनके बीक कैसे हैं, कर्व्ड हैं। कर्व्ड मीन्स मुड़ी हुई चोंच किसमें पाया जा रहा है, पैरट में पाया जा रहा है। किसके लिए हेल्प करता है कर्व्ड बीक? सीड्स को, नट्स को क्रैक करने में, तोड़ने में। और एक फीचर है पैरट का स्पेशली, आप इसको याद रखेंगे, पैरट हमारी आवाज़ को इमिटेट कर सकता है। इमिटेट मीन्स मिमिक्री कर सकता है। जैसे हम बोलते हैं, हमारा देख करके वो भी सेम टू सेम बोल सकता है। आपको पता होगा ना, कुछ लोगों के घर पे पैरट होंगे तो क्या कहते हैं, सीताराम सीताराम। तो इस तरह से पैरट हमारी वॉइस को इमिटेट करता है, यानी कि हमारी तरह बोल सकता है। और पैरट में beaks किस टाइप का पाया जाएगा, कर्व टाइप का। कर्व बीक मीन्स मुड़ी हुई चोंच।
Now shifting beak. अब कौन से टाइप का बीक है? शिफ्टिंग बीक है। शिफ्टिंग मीन्स शिफ्ट करना किसी चीज़ को। शिफ्टिंग मीन्स शिफ्ट करना किसी चीज़ को या कहीं से उठाकर कहीं पे रखना। जैसे होता है ना, आप कहीं पे गए हो, अपने मम्मा पापा के साथ घूमने कहीं पे गए हो और आपको किसी होटल में रुकना रुकना है तो क्या करोगे? जब आप वहाँ से आने लगोगे तो आपको सामान को फिर से शिफ्ट करना पड़ेगा। वहाँ से जो भी सामान आपने रखा होगा उसको गाड़ी में शिफ्ट करोगे, गाड़ी से फिर अपने घर पे शिफ्ट करोगे। यानी कि एक जगह से उठा करके दूसरे जगह पे किसी चीज़ को रखना, this is called as shifting. तो शिफ्टिंग बीक मतलब क्या होता है, ये किसमें पाया जाता है, इसको हम लोग देख लेते हैं। देखिए, duck has a flat and broad beak which has a small holes on both sides. एक पक्षी होता है, वाटर में पाया जाता है, डक। डक मीन्स क्या होती है? बत्तख। अब इनकी beaks जो होती हैं ऐसी होती हैं, फ्लैट होती हैं। कैसी होती हैं? फ्लैट होती हैं। और दोनों साइड्स में कैसी होंगी? पहली बात तो देखिए फ्लैट होंगी एंड ब्रॉड मतलब चौड़ी, चपटी और चौड़ी होंगी। और इनके दोनों साइड्स पे, मतलब इधर भी और उधर भी, दोनों साइड्स पे ऐसे छोटे छोटे होल्स पाए जाते हैं। समझ रहे हैं आप? ऐसे फ्लैट होगी, फ्लैट बीक और ब्रॉड बीक, बड़ी सी चौड़ी सी चपटी सी बीक होगी, उस पर छेद पाए जाएँगे दोनों साइड से। डक की बात हो रही है यहाँ पे। अब क्या होगा, it can sift food from mud and water. अब इससे क्या होता है, जो पानी में रहता है, ये पानी और कीचड़ में जो भी फूड आइटम्स होंगे, जैसे छोटे मोटे इंसेक्ट्स हो गए या प्लांट्स हो गए, जो भी चीज़ें हैं, तो इसको ये मड और वाटर से उठा करके अपने बीक में शिफ्ट कर लेता है। क्या कर लेता है? शिफ्ट कर लेता है और फिर धीरे धीरे इंजेस्ट कर लेता है, मतलब खा लेता है। तो आप समझे क्या शिफ्टिंग बीक का मतलब? कि ऐसे टाइप का बीक जो कि फूड को शिफ्ट करता है, कहाँ से? मड एंड वाटर से। किसमें पाया जा रहा है? डक में पाया जा रहा है। किस टाइप का? फ्लैट एंड ब्रॉड बीक है। समझ गए आप लोग? शिफ्टिंग मीन्स किसी चीज़ को एक जगह से दूसरे जगह पर शिफ्ट करना। नेक्स्ट है चैजलिंग बीक। नेक्स्ट कौन से टाइप का बीक है? चैजलिंग बीक है। देखिए ये क्या होता है। वुड पेकर, वुड पेकर आपने सुना होगा, इसका नाम क्या होता है? कठफोड़वा। इसकी चोंच बहुत मजबूत होती है, इसकी बीक क्या होती है? बहुत मजबूत होती है। Woodpecker has a strong, long and straight beak to pick at the wood and eat insects present in the wood. जो वुडपेकर होता है उसके पास एक लंबी सी और मजबूत सी बीक होती है। कैसी सी? Strong and long. Strong and long का मतलब लंबी और मजबूत बीक होती है और स्ट्रेट यानी कि सीधी होती है। अब चूँकि मजबूत है, लंबी है, स्ट्रेट बीक है इसकी, तो इसकी हेल्प से यह क्या करता है, लकड़ियों पे ही रहता है ज़्यादातर, तो लकड़ियों को ये तोड़ सकता है। इतनी मजबूत चोंच होती है कि ये लकड़ियों को तोड़ सकता है और उनमें से उनके होल्स के अंदर या लकड़ियों के अंदर जो भी इंसेक्ट्स पाए जाएंगे, जो भी कीड़े मकोड़े पाए जाएंगे, उसको लकड़ियों को तोड़ करके उसमें से निकाल के खा लेता है। तो समझ गए आप लोग चाइजलिंग बीक मीन्स क्या होगा, बहुत ज़्यादा मजबूत, लंबा और सीधा टाइप का बीक जो कि लकड़ियों को भी तोड़ ले जाए। तो ऐसे बीक को हम क्या कहते हैं, चाइजलिंग बीक कहते हैं, जो कि वुडपेकर में पाया जाता है। नेक्स्ट है स्टिकी बीक। स्टिकी वर्ड से आप समझ रहे होंगे, स्टिकी मीन्स क्या होता है, चिपचिपा। स्टिकी मीन्स क्या होता है, कोई चीज़ चिपचिपी होती है जब, तब हम वहाँ पे स्टिकी वर्ड यूज करते हैं। A swallow has a small and broad beak. Swallow एक बर्ड का नाम है। इसके पास छोटा सा और बड़ा सा, छोटा मीन्स छोटा सा और चौड़ा सा चोंच होता है। कैसा चोंच? छोटी सी और चौड़ी सी चोंच होती है। It catches flies while flying. और जब ये उड़ता है तो रास्ते में इसके जो भी इंसेक्ट्स आते हैं, जो भी मक्खियाँ आती हैं, जो भी मॉस्किटोज आते हैं, उसको ये क्या करता है, मुंह खोल के उड़ता है। और इसका मुंह, चूँकि इसका जो वीक होता है वो चिपचिपा टाइप का होता है, स्टिकी टाइप का होता है, स्मॉल एंड ब्रॉड, जो छोटा सा चौड़ा सा बीक है वो चिपचिपा टाइप का होता है। तो मुंह खोल के उड़ेगा तो उसमें जो भी इंसेक्ट्स फंसते हैं, जो भी मक्खियाँ फंसती हैं, वो सब क्या होती हैं, उसी चिपचिपेपन के नाते उसमें चिपक जाती हैं और वो आसानी से उनको खा लेता है। The beak is sticky from one side. जैसे ये बीक है छोटा सा, ठीक है, छोटा नहीं चौड़ा सा, छोटा सा, इसके अंदर चिपचिपा पदार्थ भरा हुआ है, चिपचिपा सब्सटेंस है। तो मुंह खोल के अगर उड़ रहा है तो अंदर जो भी फ्लाई जाएंगी, जो भी मक्खियाँ आएंगी, सब क्या होंगी, इसी स्टिकी मटेरियल में चिपक जाएंगी, स्टक हो जाएंगी और ये आसानी से उन्हें डाइजेस्ट कर लेगा। समझ गए आप लोग, स्टिकी बीक किस में पाया जाता है, स्वेलो में पाया जाता है। और ये small and broad beak beak होता है और इनके इस टाइप के बीक में अंदर से स्टिकी मटेरियल प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है बेटा प्रोबिंग बीक। आप प्रोबिंग से क्या समझते हैं, देखिए, Sunbird has long and slender beak to suck nectar from flowers. एक पक्षी है सनबर्ड, कौन सी पक्षी है, सनबर्ड है, जिसके पास एक लंबी सी और स्लेंडर लाइक बीक होती है, हल्की सी तिरछी इस टाइप की, ऐसे देखिए इस टाइप की बीक होती है, हल्की सी लंबी सी। और इससे फ़ायदा क्या है, ये जो बीक होता है इस टाइप का, ये बर्ड्स जाती हैं फ्लावर के नेक्टर को आसानी से चूस लेती हैं, यानी कि फ्लावर के रस को चूस लेती हैं और फिर इनको फ्लावर्स से ही अपना फूड भी मिल जाता है। तो ये इस टाइप का प्रोबिंग बीक जो होगा, इसका मतलब क्या है, ऐसे टाइप का बीक जो सिलेंडर लाइक हो, लंबा सा हो, थोड़ा सा टेढ़ा हो, और इसकी हेल्प से फ्लावर से नेक्टर्स को चूसा जा सके, कंज्यूम किया जा सके, बर्ड्स इसको कंज्यूम कर लें, उसे हम क्या कहते हैं, प्रोबिंग बीक कहते हैं, जो फ्लावर के रस को चूसने में हेल्प करता है। और सनबर्ड में इस टाइप का बीक पाया जाता है। प्रोबिंग बीक किसमें पाया जाता है बेटा, सनबर्ड में। अब देखिए, अब हम लोग बात करेंगे piercing and tearing beak. Piercing मतलब क्या होता है, धंसाना, किसी चीज़ में छेद करना, एंड टीयरिंग में चीरने फाड़ने वाला बीक। कुछ पक्षियों के ऐसे भी बीक्स होते हैं जिससे वो अदर बर्ड्स को चीड़ फाड़ के खा जाते हैं, अदर एनिमल्स को चीड़ फाड़ के खा जाते हैं। तो देखिए किसमें पाया जा रहा है। Vulture and eagle have strong, hard and curved beak to tear the flesh. Vulture means क्या होता है बेटा, एंड ईगल। वल्चर मीन्स गिद्ध, ईगल मीन्स चील। ईगल और चील जो होते हैं इनके पास बहुत ही स्ट्रॉन्ग बीक पाया जाता है, बहुत ही मजबूत बीक पाया जाता है और कर्व्ड होता है, ठीक है, तोते की तरह इसका बीक भी कर्व्ड होता है और जिसकी हेल्प से ये मांस को चीर फाड़ लेते हैं और चीर फाड़ के खा जाते हैं। तो पियर्सिंग एंड टीयरिंग बीक किसमें पाया जा रहा है, वल्चर एंड ईगल में, और इसकी हेल्प से ये क्या करते हैं, फ्लैश को चीरते फाड़ते हैं। तो बेटा हमने बर्ड्स के beaks के बारे में पढ़ लिया है। अब हमको पढ़ना है फीट एंड क्लॉज। फीट मतलब पैर, क्लॉज मतलब पंजे, ठीक है। तो अब हमको बर्ड्स के फीट एंड क्लॉज के बारे में पढ़ना है। तो देखिए, the feet and claws of birds are shaped to suit their perching and food habits. Birds का फुट और क्लॉज उसी हिसाब से होता है, उनका पैर और पंजे जो हैं ऐसे ही होते हैं जिससे कि वो अपने फीडिंग हैबिट्स को जो उनके सूट करे, उनके उड़ने में जो हेल्प करे, उसी टाइप का उनका फीट एंड क्लॉ पाया जाता है। उड़ने में भी जो हेल्प करे और उनके खाने को भी पाने में जो हेल्प करे। Claws are long curved nails present on the feet. Claws क्या होते हैं, जैसे आपके हाथ के पंजे हैं ना, वैसे ही बर्ड्स के भी हाथ के पंजे होते हैं, हाथ या पैर आप मान लो, उनके फीट्स में लास्ट पार्ट जो होगा ऐसे टाइप का, यहाँ पे देखिए आप फिगर में, ये क्या कहता है, कहलाता है, क्लॉज कहलाता है। तो उनके क्लॉज में लास्ट में नेल्स भी प्रेजेंट होते हैं, नाखून प्रेजेंट होते हैं। Claws can be use for climbing, और क्लॉज की हेल्प से बर्ड्स कहीं पे क्लाइंब कर सकते हैं, किसी भी प्लांट पे या किसी भी जगह पे। जैसे होता है ना मंकीज में भी तो क्लॉज पाए जाते हैं और सारे एनिमल्स में भी तो क्लॉज पाए जाते हैं। Just like other animals birds also have claws. दूसरे जानवरों की तरह बर्ड्स के पास भी क्लॉज पाए जाते हैं, पंजे पाए जाते हैं।
अब किस किसमें हेल्प है क्लॉज का? क्लाइंबिंग, पहली बात तो चढ़ने में, प्रोटेक्टिंग अपनी सुरक्षा करने में, होल्डिंग फूड, फूड को पकड़ने में, खाने को पकड़ने में, स्विमिंग तैरने में और पर्चिंग, पर्चिंग मतलब उड़ने में। तो ये हो गए क्लॉज के बारे में एंड फीट्स के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे birds of prey. Birds of prey मतलब शिकारी पक्षियाँ कुछ होती हैं, शिकारी बर्ड्स होती हैं, तो उनके पास किस टाइप का क्लॉ और फीट पाया जाएगा। तो देखिए ईगल, ईगल क्या है? बर्ड्स ऑफ प्री है, शिकारी पक्षी है। वल्चर भी क्या है? बर्ड्स ऑफ प्री है, ये भी शिकारी पक्षी है। हॉक मतलब बाज जो होता है, बाज सुना होगा आप लोगों ने, ये भी शिकारी पक्षी होता है। तो इनके जो क्लॉज होंगे वो काफ़ी शार्प यानी कि धारदार होंगे, जिससे ये रास्ते में अगर इनको कोई रोकने आ रहा है तो उनको अगर पंजा मार देते हैं तो उसको चोट लग जाएगी। तो देखिए they have sharp and strong claws to firmly hold the prey while flying. इनके पास बहुत ही मजबूत और धारदार पंजे होते हैं, नाखून भी बहुत स्ट्रांग होते हैं, जिसके हेल्प से ये उड़ते रहेंगे और तब भी अपने शिकार को नहीं छोड़ेंगे, अपने शिकार को लेके उड़ जाते हैं। नेक्स्ट देखिए perching birds. Perching birds means उड़ने वाली पक्षियाँ। इनमें किस टाइप का क्लॉ पाया जाएगा देख लीजिए। Sparrow and other perching birds can even sleep while perching on wires और branches of trees. Perching, perching means क्या होता है? देखिए एक तो उड़ना होता है, एक यहाँ पे पर्चिंग मीन्स बेटा कुछ ऐसे पक्षियाँ होती हैं, कुछ ऐसी बर्ड्स होती हैं जो कि सो जाएँगी, डाल पे बैठे बैठे सो लेती हैं, किसी तार पे बैठी हुई हैं तो सो जाएँगी तब भी नहीं गिरेंगी। पर्चिंग मतलब उनके पंजे इस टाइप के होते हैं कि वो बहुत टाइटली पकड़े हुए होते हैं और जब तक वो नहीं चाहती हैं खुद से तब तक वो नहीं छूटता है। तो इसी को क्या कहते हैं? पर्चिंग कहते हैं। अगर मैंने आगे आपको कहीं पे पर्चिंग मीन्स फ्लाइंग बताया तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, वो भी हो सकता है, बट यहाँ पे पर्चिंग का मतलब है बेटा, पर्चिंग मीन्स कि बर्ड्स का, bird sleep during rest period. Rest period में जब वो होती हैं, पेड़ पे हों चाहे किसी तार पे हों या कहीं पे भी हों, तो वो ब्रांच पे बैठे बैठे ही सो जाती हैं। इसे क्या कहा जाता है? पर्चिंग कहा जाता है, क्योंकि वो गिरती भी नहीं है। नेक्स्ट एंड लास्ट है स्विमिंग बर्ड्स। कुछ ऐसी बर्ड्स भी होती हैं जो कि स्विम करती हैं, उनके पास उनके पंजे जो होंगे, उनके क्लॉथ जो होंगे वेब्ड टाइप के पाए जाते हैं, वेब्ड क्लॉथ। इसकी हेल्प से वो बर्फ़ पे आसानी से चल सकती हैं, पानी में आसानी से तैर सकती हैं। तो ये हो गया बेटा क्लॉज के टाइप, और आपने beaks के टाइप भी पढ़ लिए, बर्ड्स के फीचर्स भी पढ़ लिए। आप इसको दो तीन बार देखिएगा, ध्यान से समझिएगा, और अगर कहीं पे कोई कन्फ्यूजन है तो स्कूल में आके उसको डिस्कस करिएगा। Thanks a lot to all of you.